नमस्कार दोस्तों, होप करते हैं आप लोग सब ठीक होंगे। और आज मैं आप लोगों के लिए नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं, सिंपल हार्मोनिक मोशन। और आज हमारा एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है, इसके बिहाफ में हम समझना चाहेंगे कि आखिर सिंपल हार्मोनिक मोशन में चैप्टर में हमें पढ़ना क्या क्या है, आखिर ये होता क्या क्या है, और बहुत सारी बातें करेंगे। उसके बाद फिर चैप्टर पीक पे जाएगा और आज ही शाम में एक और वीडियो आएगा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का। Is that okay? तो चलो ठीक है, हम लोग का पैरेलल वाला स्टार्ट हो गया है सिंपल हार्मोनिक मोशन। ये ऑलमोस्ट जैसे आज INTRODUCTION हो गया, कल मैं कुछ इस पर न्यूमेरिकल करवा दूंगा या फिर सिंपल हार्मोनिक मोशन के डेरिवेशन करवा दूंगा, और उसके बाद 4 वीडियोस है ना, 4 to 5 videos में ये खत्म हो जाएगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं सिंपल हार्मोनिक मोशन SHM। आपके NCERT chapter जो बुक है उसमें ये ऑसिलेशन नाम का चैप्टर ही है, हम लोग वही पढ़ने वाले हैं। और होप करते हैं आप लोग को थोड़ी बहुत मैकेनिक्स तो आती ही होगी, है ना। मैकेनिक्स मतलब फोर्स आता होगा। हम लोग इक्विलिब्रियम पढ़ चुके हैं, इक्विलिब्रियम के बारे में हम लोग बात कर चुके थे, थोड़ा उसके कुछ आइडियाज़ होंगे। इक्विलिब्रियम होप करते हैं, ये तो हम इवन इधर ही पढ़े थे, है ना। इक्विलिब्रियम क्या था कि अगर एक बॉडी है यहाँ पर रखा हुआ है ना, एक बाउल में, तो ये हमारा स्टेबल इक्विलिब्रियम था। ये क्या था? अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, और ये था न्यूट्रल इक्विलिब्रियम। और इस तीनों ही कंडीशन में इस जगह पे हम समझ सकते हैं, अगर हम ग्राफ खींचें u और x के बीच का कर्व का, है ना, अगर हम u और पोजीशन r के बीच का कर्व खींचेंगे तो यहाँ पर हमको स्लोप जो मिलेगा, इसको कहेंगे du by dr का वैल्यू वो जीरो आएगा। ये था हमारा स्टेबल इक्विलिब्रियम का कंडीशन, है ना। और इस वाले कंडीशन जिसको हम अनस्टेबल कह रहे थे, तो ये हमारा कुछ अनस्टेबल का ग्राफ इस तरह का आता है, तो यहाँ पर हमारा du by dr का वैल्यू जीरो आएगा इस वाले कंडीशन में भी, और न्यूट्रल वाले में भी जीरो आएगा। लेकिन इसके डबल डेरिवेटिव जो आएंगे, इसके डबल डेरिवेटिव वो हमारा इसमें पॉजिटिव, इसमें निगेटिव और इसमें तो जीरो ही आएगा। इतनी छोटी छोटी चीज़ें हमें पता है। हमें यहाँ पर क्या पढ़ना है, SHM होता क्या है, इसके लिए हमें एक छोटा सा बात हमको याद रखना है कि SHM जो है सिर्फ और सिर्फ स्टेबल इक्विलिब्रियम वाले ही कंडीशन पे लगेगा, इस पर नहीं लगेगा, इस पर नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा, बात करते हैं। तो अगर हम सिंपल से कुछ टर्म्स के हिसाब से बात करें कि अगर कोई पीरियोडिक मोशन है, है ना, जैसे कि छोटा सा चीज़ समझना है यहाँ पर, मान लेते हैं कि कोई भी मोशन बार बार रिपीट हो रहा है तो हम उसको कहेंगे पीरियड में एक टाइम पीरियड है उसके, वो आ रहा है, वो उस जगह पे वापस आ रहा है। जैसे मान लेते हैं कि अगर एक बॉडी है वो सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, है ना, तो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ कर रहा है, तो ये क्या हो गया, पीरियोडिक मोशन। कोई दिक्कत नहीं है। जैसे सपोज कर लेते हैं हम जंप कर रहे हैं, फिर एच हाइट से नीचे आ गए, फिर जंप किए, एच हाइट से नीचे, फिर जंप किए, एच हाइट। ये I think ऐसा भी कंडीशन हो सकता है कि अगर एक इलास्टिक कॉलिजन हो रहा है एक बॉल का, याद करो हम लोग इलास्टिक कॉलिजन के बारे में बात किए हुए थे, एक छोटा सा मास एम रखे हुए थे, उसको किसी एच हाइट पर से गिराए थे, तो वो बॉल नीचे आया, फिर ये उतना ही, सॉरी ज़्यादा ऊंचा कर दिए, उतना ही हाइट अचीव करेगा, फिर यह ज़मीन पर पहुंच जाएगा। ये इलास्टिक कॉलिजन वाले है ना, फिर वो वापस आ जाएगा, फिर ये वापस आ जाएगा, फिर ये वापस आ जाएगा, फिर ये वापस आ जाएगा। तो हम कहेंगे यहाँ पर इसके कुछ फिक्स टाइम पीरियड है, तो हम मतलब जिसके बाद ये फिर से ज़मीन को टक्कर कर रहा है, तो ये सारे जो है हमारे पास पीरियोडिक मोशन है। हमें पीरियोडिक मोशन नहीं पढ़ना है, हमें पढ़ने हार्मोनिक मोशन सिंपल वाले, ठीक है, हमें कॉम्प्लेक्स वाले नहीं पढ़ने, हमें हार्मोनिक मोशन क्या पढ़ना है, सिंपल वाला। ये देखो HM मतलब हो गया हार्मोनिक मोशन का भी सिंपल वाला, ठीक है। तो सिंपल या फिर स्ट्रेट हार्मोनिक मोशन भी बोलते हैं। देखते हैं क्या है स्ट्रेट वगैरह का नौटंकी। खैर हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर हार्मोनिक मोशन के छोटे छोटे एग्जाम्पल्स पे बात करेंगे। मतलब जैसे मान लेते हैं कोई बॉडी के पास टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड मतलब अपने ही पोजीशन पे वापस आने का टेंडेंसी है उसके पास, कितने समय में आ रहा है, तो वो मेरा पीरियोडिक मोशन हो जाएगा। बट वो सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं है और हार्मोनिक तो नहीं है। तो हार्मोनिक होने का कंडीशन क्या है, हम कह रहे हैं अगर मेरे पास एक कोई पॉइंट है और इसी पॉइंट के आसपास ये अपना मोशन कर रहा है, कभी गया इधर फिर वापस आया, फिर इधर गया फिर वापस आया, फिर गया वापस आया, गया वापस आया, गया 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 गया, कब तक करेगा, नहीं करेगा, ठीक है। तो यही हो रहा है। ऐसे मोशन को हम लोग बोलते हैं हार्मोनिक मोशन, ठीक है, हार्मोनिक मोशन। अब हार्मोनिक मोशन वाले कंडीशन का जो एक छोटा सा बात, दो तीन चीज़ें अभी थोड़ी सी चीज़ें समझनी है और याद रखनी है कि बाद में हम लोग इस सब चीज़ों को प्रूव भी करेंगे, ठीक है, कि एक्सेलरेशन जो होता है हार्मोनिक मोशन वाले कंडीशन में ये इक्वल टू होता है, या फिर हम कहेंगे ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा हमारे पास x raise to the power n के नेगेटिव का। ये याद रखना है कि ये जो हार्मोनिक मोशन होगा, ये जो हार्मोनिक मोशन होगा इस वाले कंडीशन में एक्सेलरेशन जो होगा, कोई पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है, है ना, अपने ही मीन पोजीशन के अबाउट ये ऑसिलेट कर रहा है, तो उसके पास कहीं ना कहीं फोर्स हुए होंगे, एक्सेलरेशन हुए होंगे। उस एक्सेलरेशन का प्रोपोर्शनलिटी आएगा x raise to the power n। अब ये x क्या हो गया, तो अपने मीन पोजीशन से वो कितना डिस्प्लेसमेंट पर है, मान लेते हैं वो यहां पहुंचा है कभी, तो ये हो गया उसका x displacement, है ना। और n क्या हो गया, उसके raise to the power n, मतलब एक सिंपल सा n एक फाइनाइट इंटीजर है, ठीक है, n belongs from integer. तो ये हमें नहीं पढ़ना, हमें ये वाला नहीं पढ़ना, हमें बस इतना हम बता दिए कि x raise to the power n का जो निगेटिव का प्रोपोर्शनलिटी आएगा वो होना चाहिए हार्मोनिक मोशन वाले कंडीशन में। क्लियर हो गया? कुछ कुछ चीज़ें थोड़ी जा रही होगी ऊपर नीचे, 2-3 मिनट का समय दो, बहुत आसान है, बहुत बहुत आसान है, बस समझना है कुछ चीज़ों को कि यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें नहीं पढ़ना है, हम बस ये बता रहे हैं, ठीक है ना। जैसे कि अब हम बात कर रहे हैं कि अगर मान लो कि फॉर if N का वैल्यू 1 हो गया, अगर n का वैल्यू 1 हो गया तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, directly proportional to negative of x power 1 हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? तो हम इसको कहेंगे सिंपल हार्मोनिक मोशन। हमें ये वाला पढ़ना है, यानी कि पावर 2 वाला नहीं पढ़ना, पावर 3 वाला नहीं पढ़ना, पावर 4 वाला नहीं पढ़ना। तो अगर आपसे पूछा जाए कभी कि मान लो कि acceleration is equal to 5x power 3, ये जो है ये कैसा फंक्शन है, हार्मोनिक है कि नहीं है, तो ऑब्वियसली हार्मोनिक है बट सिंपल वाला नहीं। ये बात समझ में आ रही ना, ये हार्मोनिक है बट सिंपल वाला नहीं है। क्लियर हो गया ये बात? तो सिंपल हार्मोनिक मोशन वाले कंडीशन में क्या बोलेंगे, x का पावर 1 होगा, ऑलवेज होगा, नहीं तो ये हमारा हार्मोनिक बन जाएगा, पावर 2 फंक्शन होगा। अच्छा हाँ, हाफ वगैरह नहीं लगाएंगे इसमें, is it okay? चलो ठीक है, इसके आगे हम लोग थोड़ा आगे कंटिन्यू करते हैं। चलो अभी देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स ऑफ SHM। SHM के कुछ एग्जाम्पल्स जो होते हैं नेचर में, हम उसके कुछ एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं ताकि हमें एक बेसिक आइडिया मिले कि हमें पढ़ना क्या क्या है इस वाले पूरे चैप्टर में। तो सबसे पहले हम जो बेसिक एग्जाम्पल है हमारे पास, सबसे पहला जो एग्जाम्पल आता है वो आता है हमारे पास स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम का। स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम, इस वाले कंडीशन में क्या हो जाएगा कि मान लेते हैं कि मेरे पास, बात समझना है तब समझ में आ जाएगा, एकदम ध्यान से समझना है इस वाले मास को। इस वाला मास यहाँ पर इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है, और हम लोग याद करो बचपन में पढ़ा करते थे कि अगर हम इसको थोड़ा सा x से डिस्प्लेस कर दें, इधर, एकदम सिंपल सा बात चीज है। अगर ये इधर की तरफ जाएगा तो स्प्रिंग क्या बोलेगा, जाने देंगे, कहाँ जा रहे हो, तुरंत आओ इधर, है ना, ऐसी नहीं बातें होंगी। अगर ये यहाँ से एक्स को कोई खींच लेगा इधर से, तो स्प्रिंग क्या बोलेगा, कहाँ जा रहे हो, वापस। यानी कि यहाँ पर कहीं ना कहीं एक ऐसा फोर्स लग रहा है जो कि इसको फिर से उसी पोजीशन पे लाने का कोशिश कर रहा है। हम ऐसे फोर्स को कहेंगे रीस्टोरिंग फोर्स, रीस्टोर कर रहा है, है ना, इसके जो ओरिजिनल पोजीशन थे उस जगह को वापस करने के लिए एक फोर्स लगेगा इसको, अगर जैसे हमने इस पोजीशन से डिस्प्लेस किया है। एक और चीज़ हम यहाँ पर ये कहेंगे कि ये जो कंडीशन होगा इस जगह के अबाउट हम बात करेंगे, यहाँ पर जो चुपचाप से बैठा हुआ ये मास, हम कहेंगे ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम है, क्योंकि हल्का सा भी अगर हमने इसको डिस्प्लेस कर दिया तो ये वापस फिर यहीं आ जाएगा, करना चाहेगा ना इसको। अरे बस ये चाहता है कि फिर से हम वहीं वापस आ जाएं, तो इसको रीस्टोर कर रहा है, तो रीस्टोरिंग फोर्स लग रहा है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं स्टेबल इक्विलिब्रियम कंडीशन आ जाएंगे। तो ये कैसा कंडीशन हुआ, स्टेबल इक्विलिब्रियम कंडीशन, और यहाँ पर हमारे पास सिंपल हार्मोनिक मोशन देखने के लिए मिलेगा। ये कोई गारंटी नहीं कि हर सिंपल जो स्टेबल इक्विलिब्रियम वाले कंडीशन में सिंपल हार्मोनिक मोशन भी हो सकता है, है ना, लेकिन हमें पढ़ना है सिंपल हार्मोनिक मोशन, वो क्या है उसी के बारे में बात कर रहे हैं। तो अभी यहाँ पर देखो, तो ये जो मास है इसका, अगर मैंने इसको थोड़ा यहाँ से यहाँ भेज दिया तो ये मास फिर से यहाँ आएगा, ठीक है। अब यहाँ पहुंचेगा तो रुकेगा नहीं, क्योंकि अगर मैंने इसको ऐसे था, ये मास ऐसे ऐसे खींच दिए, ठक ऐसे, आ रही हो समझ, ऐसे ऐसे करना स्टार्ट कर देगा, है ना, क्लियर है। तो ये जो है अपने मीन पोजीशन के अबाउट ऐसे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब हम इसको रेस्ट से छोड़ेंगे और फोर्स लगेगा इधर की तरफ, तो यहाँ पर पहुंचे तो जाएगा, लेकिन इसके पास वेलोसिटी हो जाएगा मैक्सिमम, और जब यहाँ पर इसके पास वेलोसिटी मैक्सिमम हो जाएगा, रुक तो नहीं पाएगा, उस वेलोसिटी के कारण, उस मोमेंटम के कारण ये पीछे की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा। जब यहाँ पहुंच जाएगा फिर बोलेगा स्प्रिंग कहाँ हमको प्रेस कर रहे थे, जाओ उधर अपने मीन पोजीशन पे, यहाँ पर रुकेगा, फिर स्प्रिंग इसको इधर की तरफ खींचना स्टार्ट करेगा। स्प्रिंग जब इसको फिर इधर खींचेगा तो फिर से जीरो से इसकी वेलोसिटी बढ़ते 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 मैक्सिमम हो जाएगा, क्योंकि फोर्स तो इधर लग रहा है, वेलोसिटी इधर ही इंक्रीज करेगा, यहाँ पर वेलोसिटी का वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगा। जब वेलोसिटी का मैक्सिमम हो जाएगा पहुंच तो जाएगा यहाँ पर, बट बॉडी रुक नहीं पाएगा, फिर से यहाँ, फिर यहाँ। क्या ये मोशन हमारा टू एंड फ्रो टाइप का है क्या? फ्रॉग नहीं लिखे हैं, मतलब जो भी इसका मीनिंग है, टू एंड फ्रो मतलब गया आया गया आया गया आया, ऐसा ही मोशन है क्या? और सेकेंड नंबर में किस तरह का है? स्ट्रेट है।
है ना, अपने मीन पोजीशन के अबाउट स्ट्रेट पाथ में चल रहा है, तो हम ऐसे मोशन को कहेंगे। और ऊपर से हार्मोनिक भी है, कैसा है, हार्मोनिक है, हार्मोनिक मतलब टू एंड फ्रो मोशन है, तो हम कहेंगे ये जो है ये हमारा सिंपल हार्मोनिक मोशन है। एकदम आसान हो गया बात, समझ में आ रही बात है ना। That's example of as spring block system में हम लोग यहाँ समझ सकते हैं कि ये हमारा SHM हो रहा है, कौन कर रहा है, कैसे कर रहा है, नहीं कर रहा है, हाँ कर रहा है, सब हम लोग आगे देखेंगे। अभी पहले एग्जांपल समझ लेते हैं आखिर इसमें हो कैसे रहा है चीज़ें। तो SHM समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर SHM हो क्या रहा है। यहाँ पर टाइम पीरियड भी होगा अपने मीन पोजीशन पे आने का, कुछ फ्रिक्वेंसी होगा कि कितना रेट ऑफ ऑसिलेशन कर रहा है पर सेकेंड में, है ना, rate of oscillation per second ये ना, किस मतलब 40 ऑसिलेशन कर रहा है पर सेकेंड, 1000 ऑसिलेशन कर रहे हैं पर सेकेंड, नहीं ऑसिलेशन, ये क्या होता है। <laughs> ओके, सेकेंड है हमारे पास स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम समझ में आ गया। सेकेंड है हमारे पास सिंपल पेंडुलम, ठीक है, ये हमारा सिंपल वाला। तो सिंपल पेंडुलम वाले कंडीशन पर हम देखना चाहते हैं। यहां पर मैंने एक मास m मास को मैंने लटका के रखा हुआ है L length से, ठीक है। तो ये मास को मैंने क्या किया, ध्यान समझना है यहाँ पर, यहीं पर सारा कचरा हो जाता है। अगर मैंने क्या किया इसको, ये तो बाबा ऐसे जाएगा, तो थोड़ी देर के बाद ये यहां पहुंच जाएगा। जब यहां पहुंचेगा तो वेट mg ऐसे फोर्स लगा रहा होगा और इसके दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक ऐसे वाले और एक ऐसे वाले। अब एक बात बताओ, क्या ये स्ट्रेट पाथ है क्या? ये जो रास्ता है यहां से तक स्ट्रेट तो नहीं है, तो कर्व्ड पाथ है। और हम अच्छा ठीक है, कर्व्ड पे बात कर लेंगे थोड़ा सा। एक चीज हम समझ सकते हैं यहाँ पर कि अगर यहाँ पर छोड़ेंगे तो यहाँ आएगा, फिर यहाँ पहुंचेगा ही, और फिर ये यहाँ से यहाँ जाएगा, तो यानी कि इसके पाथ होंगे टू एंड फ्रो टाइप के ही, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, टू एंड फ्रो टाइप के ही होंगे, बट ये स्ट्रेट नहीं होगा। स्ट्रेट कैसा होगा? स्ट्रेट होगा क्या ये? स्ट्रेट तो नहीं है, हार्मोनिक तो है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये तीन चीज में स्ट्रेट नहीं आया, तो क्या ये SHM है? एकदम नहीं है, ये सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं है। क्या मजाक कर रहे हैं सर, ऐसा कैसे होता है? हाँ? <laughs> तो सिंपल हार्मोनिक मोशन पढ़े तो हैं, किताब में रहता है, तो सिंपल हार्मोनिक मोशन बनाना पड़ता है इसको। हमने एक दो चीज एज्यूम किया है यहाँ पर, मान लेते हैं कि ये जो थेटा एंगल इसने बनाया, थेटा पेठा नहीं है, ये थेटा है, है ना। थेटा एंगल जो बनाया, ये थेटा जो है बहुत बहुत स्मॉल है, बहुत बहुत स्मॉल है, हम इसको कह सकते हैं थीटा अप्रोचेस टू स्मॉल। अगर ये थीटा स्मॉल अगर होगा तो उस कंडीशन में हम लोग बस दो तीन चीज़ जानते ही हैं कि थीटा अगर स्मॉल होगा तो साइन थीटा को थीटा लिखते हैं, टेन थीटा को भी थीटा लिखते हैं, और कॉस थीटा को हम लोग 1 लिखते हैं। अगर ये थीटा स्मॉल है तो हम ये दो तीन चीज़ तो लिखते ही हैं। और तब फिर जब थीटा स्मॉल हो जाएगा तो क्या होगा, अगर मैं इस तरह से नहीं बनाऊँ इसको, थीटा बहुत छोटा बनाता हूँ, इस मास को यहाँ पर लेके आता हूँ, तब तो देखो ना ये पाथ लगभग लगभग स्ट्रेट नहीं हुआ, थोड़ा सा तो स्ट्रेट हुआ ना, तो ऐसे कर रहा है खाली, है ना, ऐसे ऐसे वाला हल्का हल्का ऐसा वाला हल्का हल्का के लिए, है ना, थोड़ा थोड़ा देर के लिए, मतलब हित्ती सा के लिए तो SHM हो सकता है ना, तब ये SHM हो जाएगा। बड़े एम्पलीट्यूड के लिए, बड़े एंगल के लिए ये SHM नहीं है, हार्मोनिक तो है। आ रही बात समझ में ना, ये क्लियर हो गया यहाँ तक? चलो ठीक है, कॉपी करो कि ये SHM कब होगा, जब थीटा हमारा स्मॉल हो जाएगा, और तब फिर ये हमारा इस तरह से ऑसिलेट करेगा, इसके ही अबाउट है ना, ऐसे ऐसे। कोई दिक्कत है? चलो ठीक है। चलो अब तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं। हमारे पास है एक, किसी ने कहा कि एक बाउल है हमारे पास। बाउल समझ में आता है? बाबुल नहीं, बाबुल नहीं, बाउल। बाउल मतलब होता है कुछ कटोरी टाइप का, ठीक है। यहाँ पर है, इसमें मैंने एक रेडियस are पे एक मास हमने रख दिया। अरे ये तो वही बोला है सर जो स्टेबल इक्विलिब्रियम बताए रहे थे, तो ये तो करता ही है, है ना। हाँ, इसको मैंने ये छोटा सा बात यहाँ समझना है कि जो मास है ये थोड़ा हम इसको अच्छे से बनाते हैं, थोड़ा तो अच्छे से। क्या हो गया मेरा ड्राइंग को? हाँ, ये मास यहाँ पर एकदम छोटा सा दिखा नहीं दिखा, हम जूम करें, नहीं फिर भी छोटा, बहुत छोटा, ठीक है। ये बहुत बहुत छोटा मैंने मास यहाँ पर रखा हुआ है, एकदम छोटा सा नैरो, एकदम एम मास रखा हुआ है, ठीक है। अब इस वाले मास को मैंने थोड़ा सा इधर, कैसा अब समझ में आ रही होगी, एंगल जो है इस सेंटर पर जो एंगल बनेगा वो छोटा एंगल बनना चाहिए। अभी हमने बात किया, तब जाकर के टक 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 करना स्टार्ट करेगा और ये हो जाएगा हमारा SHM हो जाएगा ना, बात समझ रहा है ना। ये हो गया हमारा SHM, अब लिखेंगे नहीं, ये भी हमारा SHM हो गया। अगर हम सेकेंड वाले कंडीशन में बात करें कि अगर क्या हो कि मास बड़ा हो जाए, ऐसा हो जाए शेप का, बड़े बड़े शेप का रॉड, ये बाउल गेंद हो जाए, तब फिर हमको इसके ये वाला जो कंडीशन होगा, ये मास समझना है। अगर ये वाला पॉइंट यहाँ है, ये पॉइंट यहाँ है, ये पॉइंट यहाँ है, थोड़ा चलो ठीक है ऐसे बनाते हैं, तो ये जो घूम करके आएगा यहाँ पर, तो ये वाला पॉइंट हो सकता है यहाँ पहुँच जाए और ये वाला पॉइंट हो सकता है यहाँ पहुँच जाए, यानी कि ये जो मास है पूरा का पूरा ऐसे ऐसे, यानी कि ये पूरा का पूरा रोटेट करते हुए भी इधर आएगा और रोटेट करते हुए भी इधर आएगा, यानी कि ये सिर्फ फिसलते हुए नहीं जाएगा, टुक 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 टुकी नहीं बजा रहे हैं देखो, है ना, ऐसे आ रही बात समझ, कुछ इस तरह का इसका मोशन होगा, है ना। ये भी हमारा SHM है, यानी कि यहाँ पर दो तीन चीजें हो रही है, बॉडी हमारा टू एंड फ्रो मोशन तो कर ही रहा है, बट अपने मीन पोजीशन के अबाउट ये घूम भी रहा है, रोटेट भी कर रहा है, है ना, ऐसे। शत्रुघ्न सिन्हा हमको नहीं समझ लेना ऐसे, ओके, कोई दिक्कत नहीं है ना, समझ में आ रही बात, चलो ठीक है, बाउल वाले कंडीशन में समझ में आ गया। अब सिमिलरली अगर किसी ने कहा कि एक ऐसा कंडीशन है और मैंने इसमें एक सिलेंडर रख दिया, सिलेंडर, ये सिलेंड्रिकल पाइप है, तो सिलेंड्रिकल पाइप है और इसमें क्या फर्क है रे बाबा, सेम तो है, है ना, तो ये भी वैसे ही करेगा सिलेंड्रिकल पाइप, ये है ना, ऐसे करेगा, तो ये भी हमारा SHM होगा। लेकिन हाँ, दिमाग में रखना एंगल छोटी होनी चाहिए और ये बाकी क्या है सब स्ट्रेट लाइन होना चाहिए, ठीक है। फोर्थ नंबर में हम बात करते हैं, किसी का दिमाग खराब हो गया, मेरा नहीं किसी का, रसिया का एक पर्सन था, उसको किसी ने पढ़ा दिया ये तो अर्थ होता है, है ना, अर्थ के सेंटर पर acceleration due to gravity zero होता है, कहीं पर acceleration due to gravity GMX by R का क्यूब होता है, हम लोग बचपन में ये सब पढ़ चुके हैं। सरफेस पर होता है GM by are का स्क्वायर और कहीं बाहर में GM by are का स्क्वायर होता है। यानी कि उसने ये पढ़ा कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जैसे जैसे हम अर्थ के अंदर जाएंगे तो घटेगा, घटते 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 जीरो हो जाएगा और फिर यहाँ से बढ़ना है ना, यहाँ पर देखो मैक्सिमम है, फिर ये एक्स के रूप में अगर हम इधर आएंगे तो जी का वैल्यू घटेगा, घटते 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 जीरो, फिर ऊपर सरफेस की तरफ जाएंगे मैक्सिमम, यानी कि बढ़ते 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 मैक्सिमम, यानी कि acceleration due to gravity at every point inside the earth is variable, change कर रहा है। और कैसा चेंज कर रहा था, स्ट्रेट लाइन हम लोग पढ़े थे ये सब चीज बचपन में पढ़े थे ना, ये सब कुछ ऐसा ही था। अरे ग्रेविटेशन वाला वीडियो में देख लो, यही सब तो पढ़े हैं, है ना। तो सरफेस पर होता था, है ना, सरफेस पर GM by are का स्क्वायर होता है। और ये स्ट्रेट लाइन, ये सरफेस तक का बात हो रही है, सरफेस के इस साइड से इस साइड तक का, अरे बस समझे ना। तो कुछ इस तरह से चीजें। तो रसिया का एक आदमी ने सोचा मेरे को बस ये बात हो रही है थोड़ी कोल्ड वार के टाइम का। उस टाइम पे रसिया अमेरिका डुम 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 डुम, हम ये मार देंगे, जला डालेंगे, काट डालेंगे। वो साउथ वाला मूवी देख देख करके, साउथ वाला मूवी ये सब होता है, जला दूंगा काट डालूंगा, है ना। तो उसने कहा कि मैं रसिया में, यहाँ देखो रसा दिख रहा है ना, और यहाँ पर से समझ लो कि यूएसए है हल्का फुल्का टाइप का। उसने कहा मैं गड्ढा खोद करके अंदर ही अंदर सुरंग बना करके इधर पहुँच जाऊँगा। मतलब अगर मैं एक सुरंग बना दूँ, किसी ने यहाँ से मेरे को छोड़ दिया तो मैं यूं यहाँ पहुँच जाऊँ गिरते हुए। उसने थोड़ा ज़्यादा मैथ पढ़ लिया था, मेरे से नहीं पढ़ा था। ओके, मैं उस टाइम पे पैदा भी नहीं हुआ था। चलो ठीक है, समझ में आई बात। तो मैंने तो बता देता कि अर्थ के अंदर में वह आग है, कोर है, जिसका टेम्परेचर 5500 डिग्री सेल्सियस है। ये almost surface of the sun का टेम्परेचर है। और फिर धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते ये घटता जाता है टेम्परेचर, और सरफेस का टेम्परेचर हमारा जो भी नॉर्मल होता है उसके हिसाब से चलता है, ठीक है। यानी कि एटमॉस्फेयर के हिसाब से हमारे सरफेस का टेम्परेचर, बट अंदर में आग ही आग है। अब उसने मन किया गड्ढा खोदने का, खोद दिया, उसने खोद दिया तो डीप थिंकिंग हो गया उसका। तो वो यहाँ पर आया, आते आते लगभग लगभग 2 किलोमीटर डिस्टेंस खोद दिया। खोदने के बाद देखा बाबा यहाँ मोल्टन मटेरियल आ रहे हैं, छोड़ दिया। आज वो डीपेस्ट पॉइंट है अर्थ का, जो कि आर्टिफिशियली किसी ने बनाया हुआ है। तो क्या उसका लॉजिक क्या था, उसने क्या इसके पीछे का लॉजिक बनाया, तो उसने ये समझ में आ रही है ना छोटी छोटी चीज़ें, बस ऐसे ही कहानी है, याद रखो, अच्छी चीज़ें हैं ताकि दिमाग में रहे कि क्या था कहानी इस सवाल के पीछे। तो उसने क्या दिमाग लगाया, उसने बोला कि बाबा मैं अगर एक गड्ढा खोद दूं यहाँ से यहाँ तक, तो मेरे को रसा से यूएसए पहुंचने में सिर्फ और सिर्फ 84.5 मिनट का ही समय लगेगा, है ना। यानी कि यहां से यहां तक टक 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 टक, ये भी SHM होगा। क्या स्ट्रेट लाइन है, टू एंड फ्रो है, यस ओके SHM है। तो ऐसे मोशन को भी हम कहेंगे SHM। उसको दिमाग आया, किसी ने बोला कि ऐसे जाओगे तो मोल्टन मिलेगा, उसका दिमाग खराब हो, उसने बोला ना हम ऐसे तब जाएंगे, बगल बगल से, आग के बगल बगल जाएंगे। तो उसने फिर से कैलकुलेट किया, बोला यहाँ से यहाँ तक जाएंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक आने में कितना समय लगेगा, तो भी इतना ही लगेगा। क्या सर डिस्प्लेसमेंट मतलब डिस्टेंस पे कवर नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, है ना। अभी देखो ना कमाल का बात, याद करो ग्रेविटेशन में हम लोगों ने ये चीज़ पढ़ा हुआ था, अर्थ के सरफेस पर से एक बॉडी ऐसे ऐसे करते हुए यहाँ पहुंच गया, इसका टाइम पीरियड भी इतने मिला था 84.5 मिनट। ये तो अजीब नंबर है हर जगह। चलो ठीक है, समझ में आया ना, इस पे सवाल बनाएंगे आखिर ये कैसे आ रहा है चीज़ें, ठीक है। तो बात समझनी है कि आखिर ये सिंपल हार्मोनिक मोशन पे कैसे काम हो रहा है, है ना। अभी और भी एग्जाम्पल है, पहले एग्जाम्पल समझ लो, आखिर तब समझ में आएगा कि आखिर चीज़ें SHM में कैसे काम करती है, ठीक है।
अब मैं अगर और कुछ एग्जांपल दूं तो किसी ने बोला कि भाई मेरे को अर्थ है, पानी है, पानी में मैंने एक ब्लॉक रख दिया हुआ है ऐसे, ठीक है, उसका कुछ हिस्सा ऐसे सबमर्ज्ड था पानी में, बैठा हुआ था जैसे एकदम इक्विलिब्रियम कंडीशन में था। तभी क्या हुआ, किसी ने थोड़ा सा इसको डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट कर दिया, इसको एक्स, तो टक ऊपर भागेगा, तो ये अपने मीन पोजीशन से ऊपर नीचे ऐसे ऐसे ऑसिलेट करना स्टार्ट करेगा। तो ये भी हमारा ऑसिलेशन करेगा। यहाँ पर क्यों करेगा, क्योंकि बॉयंट फोर्स होता है जो कि पानी इसके, है ना, पानी इस ब्लॉक के ऊपर ऐसे फोर्स लगा देगा, उस कारण से इस ये बॉडी ऊपर नीचे बॉयंट फोर्स और इसका सेल्फ वेट के कारण ये ऑसिलेट करना स्टार्ट करेगा। और भी एग्जाम्पल हम समझ सकते हैं इस पूरे कहानी के हिसाब से। मान लेते हैं कि मेरे पास एक कोई फिजिकल पेंडुलम टाइप का ऐसे कोई बॉडी है, हम इसको भी बांध दिए हुए, ये भी ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर सकता है, है ना। ये जो पूरा सिस्टम है ये हमारा ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर सकता है। किसी का मन किया नहीं, यहाँ पर मैंने एक मास रख दिया एम, यहाँ पर मैंने एक मास रख दिया, इसके बीच में मैंने एक मास एम रख दिया, यहाँ भी एम, यहाँ भी एम, यहाँ पर भी एम, एकदम एग्जैक्टली बीच में एम डिस्टेंस पर। अब सोच के देखो, इस मास को ये तो इक्विलिब्रियम वाला कंडीशन पे होगा, यानी कि ये मास इसको इधर की तरफ खींच रहा होगा, ये मास को इधर की तरफ खींच रहा होगा, है ना। तो ये कैसे कंडीशन पे होगा, इक्विलिब्रियम कंडीशन पे होगा। अब किसी का मन किया वो इस मास को थोड़ा सा इधर डिस्प्लेस कर दिया कोई वाई डिस्टेंस पर, तो अब ये मास क्या कर रहा होगा, इसको इधर खींच रहा होगा, ये मास को इधर खींच रहा होगा, तो नेट फोर्स पर इधर की तरफ लगेगा, तो आ गया ना मेन पोजीशन की तरफ, इधर की तरफ। तो यही फोर्स जो है इसको इधर की तरफ ला रहा है। फिर समझना, ये मास इसको अपने तरफ खींच रहा होगा, acceleration due to sorry Newton's law of gravitation वाला फोर्स के हिसाब से वो इधर की तरफ आ रहा होगा, ये वाला मास भी इधर की तरफ खींच रहा होगा एफ फोर्स से, है ना। और अगर ये एंगल थीटा है, और एंगल थीटा कैसा होना चाहिए, बहुत बहुत छोटा, ये हमें पता है। और ये डिस्प्लेसमेंट भी तब बहुत छोटा ही आएगा हमारा, है ना, वाई जो है बहुत बहुत छोटा है, तब हम लोग ये सब चीज़ पर बात कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं होगा ये SHM, है ना, अदरवाइज SHM नहीं होगा। तो इस वाले कंडीशन में थीटा नहीं, वाई छोटा होगा, थीटा तो बड़ा ही होगा, ठीक है। थीटा लगभग 90 डिग्री को अप्रोच करेगा, वाई हमारा बहुत छोटा है, ये जो ये डिस्प्लेसमेंट है ये हमारा वाई बहुत छोटा है। इस कंडीशन पे ये जो फोर्स इधर से अप लग रहा है, ये भी इधर से अप लग रहा है, तो नेट जो फोर्स लगेगा इधर की तरफ लगेगा। अरे बाबा दो बॉडी पर ऐसे फोर्स लग रहा है तो नेट फोर्स इधर ही ना लगेगा, तो इधर ही जाएगा, तो फिर ये यहाँ पहुंच जाएगा, फिर ऐसे एक फोर्स ऐसे, एक फोर्स ऐसे, फिर ऐसे, तो ये टक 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 करते रहेगा। ऐसे तो कुछ होता है ना, क्या बोलते हैं उसको, ये जो दिख रहा है ये है ना, ऐसे इसने किसी को यहाँ पर से वाइब्रेट किया, टंग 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 करना स्टार्ट करेगा, तो ऐसे ही कुछ हो जाएगा। रस्सी नहीं यहाँ पर, यहाँ तो मास है। सिमिलरली हम लोग 12th में जाएंगे तब वहाँ पर भी चार्ज के बारे में कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। क्यू चार्ज है, एक और क्यू चार्ज है, किसी ने एक और चार्ज क्यू रख दिया। सिमिलरली इसमें भी हम लोग SHM के बारे में बात करेंगे, लेकिन कुछ ऐसा तो नहीं आएगा। यहाँ बहुत सारे मल्टीपल केसेस बन जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अट्रैक्शन पॉसिबल है। चार्ज वाले में attraction as well as repulsion दोनों के दोनों होते हैं। अभी तो मैंने सिर्फ एग्जाम्पल दिया, होप करते हैं कि आप लोगों को थोड़ा थोड़ा आइडिया मिल गया होगा कि SHM है क्या और कैसे कैसे काम करता है। ठीक है, तो इस बारे पूरे के पूरे वीडियो में मैंने सिर्फ समझाने का कोशिश किया है कि जो SHM है ये हमारा सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेट लाइन पाथ में होगा। कुछ एजम्पशन है हर एक सवाल में कि हम एंगल छोटा ले रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट छोटा ले रहे हैं, नहीं तो हमारा ये हार्मोनिक मोशन बन जाएगा, सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं रहेगा। तो और सेकेंड वाला कंडीशन क्या था कि हार्मोनिक मोशन होगा तो वो समझ में ना, स्ट्रेट लाइन मोशन होगा। ये जो थीटा होगा ये हमारा जीरो है अप्रॉक्सीमेटली, y जो है ये हमारा जीरो है, यानी जो डिस्प्लेसमेंट है वो कुछ बड़ा बड़ा नहीं है, अर्थ वाले केस में चल सकता है, यानी कि स्ट्रेट लाइन में है तो कोई दिक्कत नहीं, कितना बड़ा चलेगा, बट अगर एंगल वगैरह में है थोड़े से आ रहे हैं तो वहाँ पर हम लोग डिस्प्लेसमेंट को बहुत छोटा रखेंगे, है ना। और एक्सेलरेशन जो हो जाएगा तब सीधी सी बात है निगेटिव ऑफ एक्स के बराबर हो जाएगा। कोई दिक्कत है? This is your condition for SHM। और ये जो अकेला है, ये जो इक्वेशन है, ये अकेला हर चीज को गवर्न करता है। ये अगर आ रहा है इसका मतलब अदर चीजें होल्ड कर रही है, यानी कि यही है हमारा इक्वेशन ऑफ SHM। कोई दिक्कत है? चलो ठीक है, यहां तक कॉपी करो, फिर हम आगे बात करते हैं। चलो ठीक है, तो अब लिखते हैं SHM के कंडीशन के बारे में। पहला कंडीशन कि यहाँ पर acceleration directly proportional to negative of x हो जाएगा। सेकेंड कंडीशन ये है कि it must be in stable equilibrium.
तीसरा नंबर में स्टेबल इक्विलिब्रियम होगा, it must be in straight line motion and straight line to and fro motion, fro harmonic motion है ना, हार्मोनिक मोशन हो जाएगा। Restoring force, restoring force cause to perform SHM। हमको पता है कि जो सिस्टम पे जो फोर्स लग रहा होता है मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर होता है, तो F बराबर क्या हो जाएगा, m into acceleration a, है ना। तो चूंकि हमने क्या सीखा अभी तक, एक्सेलरेशन जो है वो हमारे पास निगेटिव ऑफ, है ना, प्रोपोर्शनलिटी में लिखे थे, x था। अब ये प्रोपोर्शनलिटी को हटा करके कांस्टेंट दे सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर जो कांस्टेंट लिखा है उसका नाम है negative of omega square x। और ओमेगा क्या है यहाँ पर, जिसकी वैल्यू 2 पाई एफ होती है, फ्रीक्वेंसी वाला एफ, जिसका वैल्यू 2 पाई बाई टी लिख सकते हैं। और यही है हमारा ओमेगा जो है, इसको हम कहते हैं एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ठीक है। ओमेगा क्या हो गया, एंगुलर फ्रीक्वेंसी। कंफ्यूज मत होना, एफ जो है ये हमारा फ्रीक्वेंसी है, number of oscillation per second, और T is the time period, ठीक है। तो टाइम पीरियड क्या हो गया कि जो एक ऑसिलेशन होने का जो समय है उसको हम टाइम पीरियड कहेंगे, और एक सेकेंड में या फिर एक टाइम इंटरवल में जितने बार वो ऑसिलेशन कर रहा है हम उसको कहेंगे फ्रीक्वेंसी। कोई दिक्कत है? और ये हो गया ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी या फिर एंगुलर स्पीड भी बोलते हैं इसको। तो यही है ओमेगा स्क्वायर इंटू एक्स। तो ये हो गया हमारा एक्सेलरेशन का वैल्यू। तो क्या हम एक्सेलरेशन यहाँ पर लिख सकते हैं क्या यहाँ पर? तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, m into minus में omega square into x, that force is the restoring force. अब देखो यहाँ पर एक जितने सारे मैंने एग्जाम्पल बताए बस इसी के आगे पीछे घूमते रहता है। हमें कुछ बातों का पता रहना चाहिए कि बस वो सिस्टम जो मैंने देखा, मेरे को बताया गया कि SHM है या फिर मैं जानता हूँ SHM है, तो उस पर कहीं ना कहीं एक फोर्स वर्क कर रहा होगा और वो रिस्टोरिंग फोर्स होगा, है ना, और वो force must be equal to this one होगा, ठीक है। और यहाँ से हम पता करेंगे ओमेगा का वैल्यू, और अगर मेरे को ओमेगा वैल्यू मतलब बाय कंपैरिजन जो होता है उसी से हम पता कर लेंगे ओमेगा। कैसे करेंगे समझ ही में आएगा, अभी तो बस सुनो, मज़ेदार चीज़ें हैं। ओमेगा पता चल जाएगा तो मैं फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड भी पता कर सकता हूँ। बस ये दो तीन चीज़ें हैं, चार चीज़ें हैं, पांच चीज़ें हैं, और सबसे ईजीएस्ट टॉपिक है पूरे के पूरे 11th का, जहाँ तक मेरे को लगता है, है ना। समझ में आ गया यहाँ तक बात, बहुत ईजी है। यहाँ तक पहले कॉपी कर लो, फिर आगे कुछ चीज़ों के बारे में बात करते हैं।
एक्सेलरेशन हम लोगों ने पढ़ा negative of omega square into x। क्या यहाँ पर एक्सेलरेशन x का फंक्शन है क्या, यानी कि डिपेंड कर रहा है x पे, यानी कि पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है। तो हम लोगों ने बचपन से दो तीन फॉर्मूले पढ़े हुए थे एक्सेलरेशन का value, sir dv by dt पढ़े थे, है ना, rate of change in velocity with respect to time, इन्हें पढ़े थे क्या, v dv by dx, और एक और पढ़े थे d square x by dt का होल स्क्वायर। तो कौन सा हम यूज कर सकते हैं? हम अभी इसको यूज कर रहे हैं, फिर इसको भी यूज करेंगे, तो हम पहले अभी इसको यूज कर रहे हैं। तो इसके जगह पे एक्सेलरेशन के जगह पे लिख सकते हैं d square x by dt का स्क्वायर। कहोगे सर ये वाला तो करवाते थे पहले, ये का एक सिंपल सा जनरल इक्वेशन हम लिख करके दिखा रहे हैं। एक्सेलरेशन इतना लिखिए equal to negative of omega square into x हो जाएगा, माइनस इसको इधर भेज दे रहे हैं तो क्या हो जाएगा डी स्क्वायर एक्स बाई, अरे कंट्रोल करो रे बाबा, करेंगे रे बाबा वो यूज, हल्ला ना करो, ओमेगा स्क्वायर बराबर 0 आ जाएगा। हम इसको कहेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ SHM। बोलेगा सर इतना आसान आसान चीज पढ़ा पढ़ा इतना बड़ा बड़ा तगड़ा चीज का लिख रहा है। अरे कुछ नहीं है रे बाबा, लिख लो बस, ये होता है, ठीक है। इस पर सवाल जब बनेगा ना तो कहोगे क्या सर चॉकलेट सवाल था, है ना, चॉकलेट। कॉपी करो इसको, फिर हम इसके आगे बात करते हैं। चलो ठीक है, आगे क्या बात करें, अभी इतना इतना जगह है, इतना सारा बात कर सकते हैं। एक्सेलरेशन के जगह पे यहाँ पर बोर्ड छोटा पड़ जाता है ना, थोड़ा लगता है, है ना। एक्सेलरेशन के जगह पे मैं लिख सकता हूँ, अब तुम लोग का कलेजा को ठंडक पड़ा होगा, लिख लो, लो equal to minus omega square into x लिख दिए, पड़ गया ठंडक। इसको इधर भेज दें, v d v equal to negative of omega square x into d x। तो हम एक काम कर सकते हैं, इतना के बाद हम लोग रट्टा है हम लोग का, इंटीग्रेट करते हैं दोनों साइड, लिमिट उमिट लगाते हैं और धुआं उड़ा देते हैं। तो हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से v square by 2 is equal to negative of omega square बाहर आ जाएगा, इंटीग्रल में जो बचेगा यहाँ से हो जाएगा हमारे पास x का स्क्वायर बाई 2। आसान हो गया यहाँ से। अब इसको जो हमको लिमिट लगाना है, हम इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। ये था मीन पोजीशन MP Madhya Pradesh.
मैं इसको कह रहा हूं एक्सट्रीम पोजीशन, जहां पर ये बॉडी ना ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा था। तो मैंने क्या बताया था, एक्सट्रीम पोजीशन जब x का वैल्यू हम बोल दें a है, यहाँ पर x का वैल्यू 0 है और यहाँ पर x का वैल्यू माइनस में a है, हल्ला कर रहा है। तो इस कंडीशन पे यहाँ बताया था वेलोसिटी का वैल्यू 0 होता है, यहाँ पर भी मैक्सिमम होता है और यहाँ पर वेलोसिटी का वैल्यू फिर से 0 हो जाता है। अरे बस, तो हमको कुछ पता है कि जब x का वैल्यू, देखो यहाँ पर जब x का वैल्यू a है उस टाइम पे वेलोसिटी का वैल्यू 0 है, और जब x का वैल्यू x है उस टाइम वेलोसिटी का वैल्यू b है। हमको नहीं पता क्या है, है ना, किसी x position पे हो सकता है यहाँ की वेलोसिटी b हो, हमको नहीं पता। मेरे को पता करने के लिए कुछ तो लगाना पड़ेगा ये सारी चीज़ें को। तो हम पुट कर सकते हैं यहाँ से, तो हो जाएगा v square by 2 is equal to negative of omega square by 2, upper limit put कर लेंगे तो हो जाएगा x का स्क्वायर माइनस में a का स्क्वायर। Is that okay? ये 2 से 2 कट गया, यहाँ से 2 से 2 कट जाएगा, तो क्या बचेगा, v square is equal to minus में ओमेगा स्क्वायर एक्स का स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा प्लस में ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर। तो लिख सकते हैं omega square a square minus में ओमेगा स्क्वायर एक्स का स्क्वायर। अरे बस समझे ना, तो वेलोसिटी का वैल्यू क्या आ जाएगा, omega root over a square minus में एक्स का square. This is your velocity. क्या ये वेलोसिटी फंक्शन है एक्स का? वेलोसिटी देखो तो फंक्शन है ना एक्स का, एक्स पे डिपेंड करे, क्योंकि ओमेगा मैंने कांस्टेंट रखा था, ए तो देख लो ये पोजीशन है, तो यानी कि वेलोसिटी जो है किसका फंक्शन हो गया, एक्स का। कोई दिक्कत नहीं ना है, ये सारी चीज़ें हमें समझ में आनी चाहिए। चलो ठीक है, ये बहुत बेसिक सा फॉर्मूला है। तो हमने दो फॉर्मूले देखे, एक तो एक्सेलरेशन का और एक वेलोसिटी का। हम कुछ ग्राफ के बारे में बात कर सकते हैं, पहले इस सब चीज़ों को कॉपी कर लो फिर बात करते हैं ग्राफ पे। पहले हम ग्राफ कर बात कर रहे हैं, acceleration is equal to negative of omega square x दिया हुआ था, तो हम एक्सेलरेशन और एक्स के बीच का ग्राफ खींच सकते हैं। हम लोग बचपन से एक फॉर्मूला पढ़ते हैं, y बराबर mx plus में c, है ना, और m होता था हमारा स्लोप और c जो है हमारा वो y intercept होता है, मतलब y को जहां पर काटेगा वो है हमारा y intercept. मान लेते हैं कि अगर कोई ग्राफ दिया हुआ है तो यहाँ पर ये जो y को जहाँ पर काटा वो c है और इसका स्लोप है वो m है, और स्लोप पॉजिटिव ऐसा वाला होता था, निगेटिव ऐसा वाला और जीरो ऐसा वाला। अरे बस समझ में ना, चलो ठीक है, चलो यहीं से देख लेते हैं। तो ये हम एक ग्राफ खींच रहे हैं, एक्स और ए के बीच का। तो यहां से ए जो है वाई एक्सिस पर है, इक्वल टू स्लोप के जगह पर लिख सकते हैं एम एक्स प्लस में सी है नहीं, जीरो पर कट रहा है, ठीक है। और स्लोप कैसा आया देखो, तो स्लोप का वैल्यू निगेटिव ओमेगा स्क्वायर आया, तो स्लोप तो निगेटिव है, है ना। तो ये स्ट्रेट लाइन करवा रहा है तो ऐसा आ जाएगा निगेटिव स्लोप, क्योंकि सी जीरो था इसलिए मैंने ओरिजिन से ही पास करवा दिया। और इसका स्लोप क्या बनेगा, लिख तो दिए ही है, माइनस में ओमेगा स्क्वायर, है ना। अगर मैं बोलूँ कि एफ और एक्स के बीच का बताओ, तो एफ भी तो ये था ना, m omega square into x, अरे बाबा एफ बराबर एम ए के जगह पे पुट कर लिए, तो इसके भी इक्वेशन क्या आएंगे, वैसा ही कुछ एफ और एक्स के बीच का जो ग्राफ आएगा वो भी स्ट्रेट लाइन ही आएगा, लेकिन डिक्रीजिंग कर्व। अरे बस में कहाँ तक कहाँ रहेगा ये, ए तक, एक्स का वैल्यू ए तक, और यहाँ पर जे तक, ए तक जे तक, मतलब माइनस में ए तक। ओके, एक्सेलरेशन और फोर्स का ग्राफ हम लोगों ने देख लिया, that's a very easy, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं वेलोसिटी के बारे में। चलो देखो, अभी हम लोगों ने वेलोसिटी के बारे में क्या पढ़ा था, omega root over a square minus में एक्स का स्क्वायर। हम चाहते हैं वेलोसिटी और एक्स के बीच का ग्राफ खींचें, तो एक काम करते हैं, स्क्वायर कर लेते हैं इसको। तो वेलोसिटी का square is equal to omega square a square minus में ओमेगा स्क्वायर एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, ओमेगा अंदर जाएगा तो ए से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ओमेगा का ए स्क्वायर हो जाएगा, इससे भी तो मल्टीप्लाई होगा, ये लिख दिए। इसको हम एक काम करते हैं, जो चीज़ है इधर भेज देते हैं, तो we square plus में ओमेगा स्क्वायर एक्स का square is equal to omega का स्क्वायर ए स्क्वायर हो जाएगा। इसको दोनों साइड डिवाइड कर देते हैं, we square by omega का स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस में ओमेगा स्क्वायर एक्स का स्क्वायर बाई ओमेगा का square a square is equal to 1 हो गया। अरे बस समझ यहाँ तक कुछ खड़ाक, v square by omega a का होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में यहाँ से हो गया एक्स का स्क्वायर बाई ए का स्क्वायर is equal to 1 हो गया। और ये जो इक्वेशन होता है ये हमारा इलिप्स होता है। हम लोग एक क्लास लिए हुए पढ़ चुके हैं, हम लोग केपलर्स लॉ में ही इलिप्स का इक्वेशन के बारे में हम पढ़े थे। एक्स का स्क्वायर बाई ए का स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर बाई बी का स्क्वायर का वैल्यू 1 होता है। और कोई भी इलिप्स में हम लोग जानते थे ये जो पॉइंट है यही था ए और ये पॉइंट था बी, यानी एक्स एक्सिस पर जो ए पर कट रहा है तो हो गया हमारा ए एक्स इंटरसेप्ट और ये हो गया वाई इंटरसेप्ट। तो अगर मैं यहाँ पर भी एक इलिप्स बनाता हूँ सिमिलर, देखो ये इक्वेशन ऐसा ही तो दिख रहा है, ये हम लिख देते हैं इसको चलो ठीक है, इधर ही हम लिख देते हैं x, इधर लिख देते हैं वेलोसिटी, ठीक है। तो x का वैल्यू a और माइनस में a पर जा रहा है और वेलोसिटी का वैल्यू ओमेगा a और माइनस में ओमेगा a पर जा रहा है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि हमारा जो v और x के बीच का जो ग्राफ आएगा वो आएगा हमारा एलिप्स। इस कंडीशन में हम दो तीन चीज़ के बारे में बात कर सकते हैं कि अगर मेरा x का वैल्यू देखो, x का वैल्यू जब जीरो है उस टाइम पर वेलोसिटी कितना है, ओमेगा a है, जो हम बताए रहे थे, क्या बताए रहे थे, चलो यहाँ तक कॉपी कर लो फिर बात करते हैं। बता रहे थे यहाँ पर कि अगर कोई बॉडी SHM करेगा तो जब x का वैल्यू जीरो होगा, यहाँ पर x का वैल्यू a है जो कि मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है, जो कि अपने मीन पोजीशन से ऐसे जा रहा था ना, तो यहाँ पर जाके फिर से वापस आया था, वो हो गया एम्पलीट्यूड, और फिर ये हो गया निगेटिव एम्पलीट्यूड। तो यहाँ पर बताया था वेलोसिटी का वैल्यू जीरो होता है, यहाँ बताया था भी मैक्सिमम होता है, तो कितना होता है, तो वो था ओमेगा ए। कोई दिक्कत है? ये कितना हो गया, भी मैक्सिमम का वैल्यू ओमेगा ए, फिर से v का वैल्यू जीरो, कहाँ पर, जब x का वैल्यू a हो जाएगा निगेटिव में। आज भर के लिए इतना ही, कल आएगा नेक्स्ट वीडियो और उसमें और भी अच्छी अच्छी बातें पढ़ेंगे, है ना। आज तो थोड़ा देखो, बुक पढ़ो, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को समझना है यहाँ पर कि क्या होता है, थोड़े बुक को पढ़ो, NCERT वगैरह को, और इससे इजी टॉपिक हम नहीं समझते कोई दूसरा होता है ना। कल हम लोग इक्वेशन ऑफ SHM पढ़ेंगे और उसके आगे मतलब कल ही होगा तो कुछ अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल करेंगे और उसके अगले ही दिन और भी अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल करेंगे। मिलते हैं, ओके बाय।